सभी पेंशन भोगियों को मेरा नमस्कार। आप देख रहे हैं VK creator YouTube channel. आज के is video में मैं ये बताने वाला हूँ कि सभी पेंशन भोगी, चाहे वे डिफेंस पेंशनर हो या सिविल पेंशनर हो या रेलवे पेंशनर हो, चाहे वे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से पेंशन ले रहा हो, वे सभी पेंशनर अपना life certificate घर बैठे ही जमा करवा सकते हैं। इसके लिए भारतीय डाक विभाग ने ये सुविधा दी है कि वह अपना Digital Life Certificate बिना कोई परेशानी से जमा करवा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको पूरी प्रोसेसेस बताने वाला हूँ। आप वीडियो को पूरा व अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए हम बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। आप सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लें। आप यहाँ पर सर्च करेंगे इंडियन post payments bank. आपके सामने जो पहली वेबसाइट आई है इंडियन post payments bank की, आप इसे ओपन कर लें। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। आपके सामने जो एडवर्टाइजमेंट आए हैं इसे क्लोज कर दें। आप यहाँ पर थ्री लाइन दी हुई है, आप इस पर क्लिक करेंगे। नीचे आप लिखा हुआ है सर्विस पर, इस पर क्लिक करेंगे। इसे थोड़ा नीचे स्लो डाउन करके आप यहाँ पर देखेंगे कि Digital Life Certificate लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपके सामने जो भी जीवन प्रमाण की जो भी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर दी हुई है। आप चाहे तो इसे रीड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे नीचे थोड़ा स्लो डाउन करके क्लिक here लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करें। आप यहाँ पर ओके पर क्लिक करें। इसके बाद आपके पास सर्विस रिक्वेस्ट का फॉर्म ओपन होगा। आप यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन में अपना नाम, सेकंड में अपना जो भी एड्रेस है और फोर्थ में पिन कोड नंबर, फिर अपना ईमेल एड्रेस, अपना मोबाइल नंबर, यहाँ पर आप जीवन प्रमाण Digital Life Certificate सेलेक्ट करेंगे। फिर उसके बाद आप रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आप यहाँ पर डालकर सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक रेफरेंस नंबर जनरेट होगा, आप उसे नोट करके रख सकते हैं। फिर आपके पास पोस्टमैन का एक कॉल आएगा या फिर एक ईमेल आएगा जिसमें आपको ये जानकारी दी जाएगी कि पोस्टमैन आपके घर पर किस डेट को वे किस टाइम को आने वाला है।
वह आपके घर आकर आपका Digital Life Certificate बना देगा। इसके लिए वह बायोमेट्रिक डिवाइस अपने साथ लेकर आएगा। इस पूरी प्रोसेस में पोस्टमैन आपसे सेवेंटी रुपीज़ की फ़ीस लेगा, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तय की है। इस तरह आपका जीवन प्रमाण पत्र सफलतापूर्वक सबमिट होगा। उसके आने से पहले आप कुछ डॉक्यूमेंट अपने पास तैयार रखें, जैसे अपना आधार कार्ड, अपना पीपीओ, अपना बैंक अकाउंट नंबर, अपनी एजेंसी का नेम, ऐसे कुछ डॉक्यूमेंट जो आपकी पेंशन डिटेल को वेरीफाई करते हैं, ऐसे डॉक्यूमेंट आप उसके आने से पहले तैयार रखें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व बेल आइकन प्रेस कर लीजिए।